बाई और बेहनों आज पुरा देश ये देख रहा है कि बीते सालों में हिंसा अराजक्ता और अब इस वात की दस्व को पुरानी समझ जाए कैसे उसका समाधान किया जा रहा है कैसे रास्ते खोजे जा रहे है कभी इस खेत्री की चर्चा होती थी तो कभी बम की आवाद सुनाई देती थी कभी गोलियों की आवाद सुनाती देती थी आज तालिया गुंज रही है जैकारा हो रहा है पिछले वर्थ सितंबर में कार्भी आंगलांग के अनेक संग्रण शांती और विकास के रास्ते पर आगे बढ़ने का संकल्प लेकर के जुड़ गए दोहजार बीस में बोडो सम्झोते ने स्थाई शांती के नए द्वार खोल दिये असम के अलावा त्रिपुरा में भी एनेलेप्टी ने शांती के पत पर कदम बढ़ाए करीब डाई दसक से जो ब्रूर ही आंग से जुड़ी समस्या चल रही थी उसको भी हल किया गया बाकी जगों में भी स्थाई शांती के लिए हमारे प्रयास लगातार चल रहे हैं गंबीरता से चल रहे हैं साथ्यों हिन्सा से अशांती से जो सबसे अधिक प्रभावित होते रही हैं जिनको सबसे ज़्यादा दुख सहना पड़ा है जिनके आंसू कभी सूखे नहीं है वो हमारी माताएं हैं हमारी बहने हैं हमारे बच्चे हैं आज मैं जब हथियार डाल कर जंगल से लोटते नवजवानों को अपने परिवार के साथ परिवार के पास वापस लोटते देखता हूं और मैं जब उन माताओं की आँखे देखता हूं उन माताओं की आँखों में जब खुसी मैसूस होती है हर्च के आशू बहने लग जाते है मा के जीवन को एक शाता मिलती है संतोश मिलता है तो मैं आशिरवाद की अनुभूती करता हूं आज यहाँ पर भी इतनी बड़ी संख्या में माता बहने आई है इन माताओं बहनों का यहाँ आणा आशिरवाद देना ये भी शांती के प्रयासों को नई शक्ति देते है नई उर्जा देते है इस छेत्र के लोगों का जीवन यहाँ के बेटे बेटियों का जीवन बहतर हो इसके लिए केंद्रो और राज्यकी डबल इंजिन की सरकार पूरी शक्ति से काम कर रही है समर्पन भाव से काम कर रही है सेवा भाव से काम कर रही है